आप जब google.com खोलते हैं तो आपको क्या नज़र आता है जिकीनन आपको google का एक logo एक search box और उसके लावा कुछ लेंक सूप पर या नीचे इसके लावा आपको बाकी सारा white पर ही नज़र आता है और अगर आप यही google.com किसी और browser में खोलें मॉबाइल में खोलें या किसी और जगह पे भी जहां पर भी internet available है और browser चलता हो वहाँ पर आपको google.com as it is नज़र आएगा तो google अपने search engine में बहुत सारी changes लेकर आता है लेकिन google पिछले 20 साल से अपना homepage एक जैसा ही रखा हुआ उसमें यह 2008 में google इस तरह से नज़र आता था यह एक sample है google की search page उस वक कैसे था लेकिन 2018 में google ने अब तक कितनी changes कर ली हैं आपको काफी चीज़े नई नज़र आएंगी जो आपको पहले नज़र नहीं आए थी तो यह google कैसे करता है और यह सारी चीज़ें क्या हैं इस पर हम बात करेंगे इस वीडियो के अंदर कि वो कौन कौन से नए features हैं जो google डाल चुका है और उन sections को क्या बोलते हैं और वो sections कब कब किस किस तरह से नज़र आते हैं तो google ने पिछले 10 सालों में काफी जादे improvements की हैं design के अंदर भी और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि जो हमें अंदाजा भी नहीं होता और हम देखते हैं और हम उसको ignore कर देते हैं मेरी कोशिश है कि मैं आपको काफी important चीज़ें बता दूँ कि क्या वो हैं और हम कैसे उसको रोज़ाना अपनी life में देखते हैं सबसे पहले आता है direct answer box अगर आप Google से कोई answer पूछें तो वो आपको जवाब देना चाहता है Google एक answer engine है और हम इस पे पहले बात कर चुके हैं तो Google की कोशिश ही होती है कि आपको वो अगर सवाल समझ जाए आपका वो directly उसको answer करना चाहता है और इस answer को prominent करने के लिए वो बाकी results से different design दिखाता है और वो design कुछ इस सरा से नजर आता है कि वो अपने answer को prominent की एक जगा देता है उसमें आपको सवाल का जवाब होता है जहां पर उसको images दिखाने हैं में जिस भी दिखाता है और साथ related searches भी दिखाता है उसके बारे में तो यह एक change है जो Google ने पिछले 10 साला में की है फिर दूसी change यह है कि Google featured snippets के नाम से आपको मुख्ली चीजें highlight करके दिखाता है जिनमें सबसे पहले paragraph है तो अगर आपकी query किसी ऐसी चीज़ के बारे में है जो information मांग रही है वो आपको Google उसके बारे में एक paragraph दिखाएगा और वो इस तरह से आपको नज़र आएंगी कि जो भी आपकी information है ताके आपको फॉरण Google पर ही पता चल जाए अगर आपको कोई छोटा सा जवाब है जो आपको Google के ओपर ही मिल गया है तो आपको मजीद click करने की जरूरत नहीं है कि आप मजीद उस website पर जाएं और उस website को खोल कर उसमें अपनी information capture करें तो Google यहीं चाहता है कि आप उस सारी information Google के ओपर से ही ले ले लें और अगर आपको इससे बेहतरी मिलती है तो ultimately आप Google पर ही रहेंगे ना कि Google को छोड़के अगरी website पर जाएंगे एक और feature snippet की example है वह है bullets में list अक्सर लोग चीजें धूनते हैं let's suppose कोई recipe की पकाने की recipe धूनता है कोई और चीज जिसमें list का शुमार होता है वो list basically Google आपको अक्सर ऐसे ही दिखा देता है तो अक्सर आपको steps लिखें for example how to set up a camera how to drive your car अगर आप यह सारी चीजें ऐसे गूगल से पूछेंगे और उसमें अगर steps involved है तो Google क्या करता है कि अगर Google को समझ आ जाए कि आपकी query क्या है वो आपको direct answer देने की कोशिश करेगा और वो feature snippet की सूरत में आपको bullets में list दिखाएगा और यह list आपके सामने आपको वहीं से मिल जाएगी मज़ीद आपको यह भी करेगा कि आपको reference देगा कि अगर आपने मज़ीद पढ़ना है तो आप कहां से पढ़ सकते हैं इसी तरह से एक और Google का feature है जिसमें वो आपको number list दिखाता है तो अगर कोई step involved है तो अगर वो number 1, 2, 3, 4, 5 इस तरह से step-wise number चल रहे हैं तो वो आपको number list दिखा देगा Google के ओपर ही जिसके साथ आपको अगर आपको information वहीं मिल जाए तो आप Google छोड़कर किसे और website में नहीं जाएंगे और आप वहीं से अपनी information हासिल कर लेंगे तो एक और चीज़ गूगल बड़ी important करता है वो table design है अगसर table design ज़रूरी होता है कुछ खास information understand करने के लिए तो अगर आपको information columns के अंदर मिल जाए तो आपको वह बड़ी असानी से समझ आ जाती है कि इस information का क्या मतलब है तो for example इस तर जिस तरह से ये अपने investment के बारे में बात कर रहे हैं आप इस तरह से बहुत जग़ों पर बहुत examples के साथ आप ये understand कर सकते हैं इस तरह का design आपने अकसर देखा होगा कि गूगल जब conversion करता है जब आपको tables दिखाता है आपके लिए information digest करना information हजम करना बहुत असान हो जाती है और गूगल ये भी सिरफ आपकी इसानी के लिए करता है वो तब जब गूगल को ये लगता है कि उसकी information आपको help करेगी और ये वही information है जो आप धून रहे हैं एक और शीज इंटरस्टिंग आपने देखी होगी खसूसां जब आप कोई product धून रहे हो जिसके ratings आपको चाहिए हो या उसकी price आपको चाहिए हो वो उसको rich snippets बोलते हैं और वो कुछ इससरा से आपको नज़र आती है Google ये करता है कि Google website से data उठा कर अगर वो public website है जिसमें लोग आके review कर रहे हैं आपने किसी e-commerce website से shopping करनी है और वहाँ पर एक product लगी वी है कुछ लोगों ने खरीदा उसको और उसके बाद उसको review दिया किसी ने one star दिया तो किसी ने five star दिया जब वो star rating देते हैं तो ultimately Google उसको show करना चाहता है कि जो product आप buy करने जा रहे हैं इस पर click करने से पहले ये समझ लें कि ये product इतने की बिकरी है और इतनी इसकी rating है और ये सारी चीज़ें आपके जो मजीद चाहिए ये stock में है या नहीं है ये आपको Google के उपर ही Google दिखाना चाहता है ताके आप वहीं पर click करें जहां पर आपको लगता है कि आपको जाना है for example अगर आप mobile धुन रहे हैं और आपको mobile के list मिल जाए और आप ये देख लेंगे कि कौन सा mobile बहतर है और कौन सा mobile कितने का लगावा किसी website में और उस mobile के features क्या है अगर आप एक ही mobile मुस्ली website पर देखेंगे तो हो सकता है कि आपको सारे features से मिलें लेकिन prices different मिलें तो आप क्या करेंगे आप ultimately उस website पर click करेंगे जहां पर आपको ये लगता है कि वो website आपको help करेगी या आपको ये लगता है कि website आपको सस्ता mobile दे सेखेगी तो ये आपके ओपर है कि आपके इसको पसंद करते हैं लेकिन Google की कोशिश ये है कि आपको maximum information Google के ओपर ही दे दी जाए और वो आपको इस صورत में वो देता है एक और फीचर है local pack के नाम से local pack का data Google map से आता है और ये local pack तब activate होता है जब आपको location based जगह से related को अगर query करें तो वो आपको उस से related results सिखाता है तो for example अगर हम restaurants की बात करें तो restaurants एक physical location होती है जहाँ पर आप जाकर खाना खा सकते हैं तो अगर Google को ये लगे कि आप जो धूंड रहे हैं उसके लिए एक location matter करती है उस location के तहाँ वो आपको maps दिखाता है और वो maps आपको बताएंगे कि आप किसी जगह से कितनी दूर है या किसी जगह से कितनी पास हैं और आप फिर ये decide कर लेंगे कि आपने वहाँ पर जाकर खाना खाना है या वहाँ जाकर आपने जो काम करना है वो करेंगे के नहीं इसका नाम local pack है और गूगल आपको इस तरह अकसर सर्चीज में एक map की सुरत में एक आपको locations भी दिखाता है और map भी दिखाता है एक और Google का interesting feature है knowledge graph के नाम से ये knowledge graph अकसर search के right side पे आता है ये right side पे knowledge graph तब आता है जब आपको कोई खास information चाहिए हो किसी particular चीज के बारे में जैसे कि हमने पहले देखा जब हम कोई किसी actor के बारे में या किसी खास मशूर building के बारे में अगर हम search करें तो Google उसके साथ information डिस्पले करता है और अक्सर ये information Wikipedia या दूसरे Insectopedia से आरी होती है और जहाँ पर अगर Google का मुनासिब लगे तो वो images भी दिखाता है, वो maps भी दिखाता है और वो मजीद further links भी दिखाता है कि आप शायद ये जानना चाहें या आप शायद इनको भी search करना चाहें तो इसको knowledge graph बोलते हैं और ये भी Google की बड़ी successful product रही है पिछले आट-दस सालों में जब जैसे इन्होंने launch किया, लोगोंने इसको बहुत पसंद किया और इसकी वएसे लोगों की बहुत सारी research असान होगी क्योंकि उनको मजीद click करके कुछ information जो दूसरी website पर जाकर देखनी पटी थी वो गूगल के ओपर ही देखी जा सकती है इसी से मिलता जूलता एक और feature है जिसका नाम knowledge panel है knowledge panel knowledge graph से थोड़ा सा different है और इसमें difference ये है कि knowledge panel basically सारी information गूगल से लेकर आता है तो knowledge graph में हमने जिकर किया कि वो Wikipedia या Encyclopedia से information आती है पर knowledge panel में information ज़़ा तर गूगल के उपर मतलब गूगल की maps, listing या दूसरी properties से ही आती है तो ये सिरफ इसमें इतना फरक है लेकिन नजर ये भी right side पर आता है ये रिवियू किया हुए है तो आपका number उसमें added है या आपके उसमें जगा का address added है तो Google आपके location इस से दिखाएगा उन लोगों को जो आपके business के बारे में search कर रहे है अक्सर Google को लगता है क्वे अगर आप एक चीज शर्च कर रहे है तो वो आपको मदीद चीजें भी search करते हैं तो research में खासूसन जब आप एक सवाल पोछते है तो इसके बार आप दूसरा सवाल पोछते है इसके बाराद प्षी सरा सवाल पोछते है ये डेटा सारा गूगल के पास मुझूद होता है गूगल इसी की बेस पे गूगल ने एक नए फिचर लाँच किया जिसका नाम People May Ask उनने इसी तरह से रखा उसमें ये करते हैं कि जब आप एक सवाल पूछते हैं तो गूगल को लगता है कि उसका जवाब देना जो ज़रूरी है लेकिन उस जवाब के साथ वह आपको मजीद सवाल और भी लिख देता है कि शायद आपको अगला सवाल ये पूछना पड़े य क्योंकि लोग अपने फेवरिट सर्च एंजिन में जाकर रिसर्च करते हैं तो वहाँ से वह सवाल मजीद आंसर जान सकते हैं एक और फीचर है इमेज़ पैक के नाम से जिसमें गूगल इमेज़ आपको दिखाता है तो अगर आप किसी भी चीज़ का इमेज धूंट रहे हैं तो गूगल चाहता यह है कि आप बजाए गूगल इमेज़ इसके उपर जाकर सर्च करें आपको फोरण ही इमेज़ दिखा हासिल कर सकते हैं एक और इंटरस्टिंग इसका न्यूज बॉक्स के नाम से फीचर है जो कि न्यूस रिलेटिड है अगर आप किसी टॉपिक के बारे में सर्च करें और वो टॉपिक के अगेंस्ट कोई न्यूज हाट न्यूज चल रही है या गूगल को लगता है कि इसके एक ऐसा टॉपिक है जिसमें न्यूज दिखाई जानी चाहिए वो आपको न्यूज बॉक्स के नाम से एक बॉक्स दिखाता है जिसमें लेटिस न्यूज जा ट्रेंडिंग न्यूज आपको दिखा देता है तो अगर आपको वो ऐसा टॉपिक है जिसमें कुछ वाकिया हु मिल गई है, तो इस तरह से Google अपनी innovation ले के आता रहता है, और वो कुछ चीज़े नहीं launch करता है, लेकिन साथ ही वो किछ चीज़े delete भी करता जाता है, ये totally depend करता है कि लोग क्या पसंद कर रहे हैं, और Google कैसे उसको test करता है, और कैसे evaluate करके decide करता है कि क्या रखना है और क्या न